महिला का 52 साल की उमर में पूरा हुआ सरकारी नोकरी का सपना 6 साल ही बच्चों को पढ़ा पाएंगे सुन्दर नगर की गीता देवी कांगणा में जेबिटी अध्यापक के रूप में हुई नुक्ती सरकारी नोकरी करना अधिकतर लोगों का सपना होता है अगर यह सपना उमर के उस दोर में पूरा हो जब उनके बच्चे भी स्कूल कोलेज की पढ़ाई पूरी कर चुके हो तो इसके खुशी और भी बढ़ जाती है ऐसा ही मामला परारंबिक शिक्षा विवाग कांगडा की ओशिजेबटी शिक्षकों की अनुबंद आदार पर हुई तैनाती में सामने आया है जानकारी के इनसार दो मास दोजार तैस को अनुबंद आदार पर जिवटी पदों के लिए कांसलिंग हुई थी इसके बाद परारंबिक शिक्षा विवाग कांगडा ने जिले के बाउन अब्यार्थे को नुक्ती दी थी चैनिती ने अब्यार्थे में मंटी जिले की संदरनगर की रहने वाली गीता देवी सबसे उमरत राज महिला में से एख है शिक्षावबा की और से जारी अदिश लसना के नुसार गीता देवी का जनम 1972 में हुआ था गीता को बैजनात बलोक के राज की अपरात्मी के पाट साला जुधर के लिए सामा निवरक से हुआ है जेबिटी पद के लिए गीता देवी का चन बावन वर्ष की उमर में हुआ है ऐसे में गीता मातर छे वर्षी अपनी शेवाई दे पाएंगी इसमें से भी उसके दो साल अनुबंद आदार पर नोकरी करते वे गुजर जाएंगे